यह मदन जी आ गए यह पीछे एरावद कोटिस दिख रही है सीता बनी दा एरावद करके आप गूगल करो तो मिल जाएगा और यह बढ़िया खाना खिलाते हैं इनका पिशली बार में ने यूटूब चैनल का नाम बोला था कॉर्बेट लवर जोशी जी तो इनके तीन साड़े तीन सो चार सो कुछ बढ़ गया तो आप एक काम कर लो एक बार जाके सब्सक्राइब तो करी लो देखना नहीं देखना तो आपकी मर्जी होगी अच्छा बनाएंगे तभी आप देखोगे समझे ऐ लेकिन यह कि धक्का लग जाए तो यह इनकी इनका बेड़ा पार हो जाए नईया पार हो जाए दोस्तों में आ गया सुंदर खाल साथ में हैं एहमद जी और अभी हम जा रहे हैं वीरु भाई के यहां छोटा भी मैगी पॉइंट जब से फिर आया नहीं हूं एक दिन आने क कोशिश की थी लेकिन उस दिन में लेट हो गया तो जब मैं गया था बेताल घाट तो फिर मैंने वीरु को बोला था तुम बंद कर देना मैं लेट हो रहा हूं तो मैंने बाहर से आप लोग को दिखाया था तो आज चलते हैं वीरु से मिलते हैं उसके बेटे वरुन से मिलत कि एक गाड़ी के बिछ क्या हुआ मैटर वो एक गाड़ी हमारी यहां से लोकल की गाड़ी थी वो पहाड के लिए जा रही थी तो ऑन दा वे टाइगर्स ने उनके उपर अटाइक किया तो उस गाड़ी के उपर स्क्रेच भी थे उसके नेल्स के तो उन्होंने फिर अपना न इस सुन्दरखाल पनो बरसाती नाला है जहां भी पिछला वारदात करी थी इसका मतलब जो टाइगर्स पकड़ी गई है उसके साथ का जो बच्चा है यह उसके कप्स हैं और वही कर रहा है तो इस बात के पूरी संभावना है कि जो अभी नफीस था ना नफीस को जो ले ग अच्छा तो डियने में तो मिलेगा है मिलकुल 100% मिलेगा यह दोस्तों वही वाला नाला आ गया जिसमें सुन्दरखाल की मैनिटर लेडी किलर पकड़ी गई इस पेड़ पेड़ी गई थी इसमें घेर लिया गया था और बाद में इसको मारा गया था उसने 8-9 शिकार किया अच्छा रिए उसमें च्छे साथ लेडी किलर तो इसलिए उसका नाम रख दिया गया था जब मैं उसकी ताम में दॉक्मेंटरी इस बनाया कर दा था तो मिलेगा एमध को फौन किया वाई इसका डीटेल बताओ तो एमध नहीं बूला कि वो लेडी किलर है उसका नाम तो तो ये बात मुझे एमद ने ही बताई थी, ये आगे अपना छोटा भीम मैगी पॉइंट अचिशत अचिशत बैप ना दीजो अचिस वाभ़ाणallo, ये आपको अचिशत ने भीम वाएatいます और शल्माय, ये अच्तिव कोарती ने भीम मैगें L autre ये बात जाओ सुनमाय, का है आपको का जूतर और मैंनि में बाते है वाद मैं state कर दो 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 कि यह वीरु भाई के मैगी पॉइंट पर है यह बैठे है एह एमद जी इनको भी आप जानते हो वहरे कई वीडियों देख चुके है हेलो तो बोलो भाई तो अभी हम जा रहे हैं पनोध नाला एक अभी कब की बात है कल पर दोगी है कल सामको यही टाइम यही टाइम इसी टाइम पे पनोध नाला यही से वीरु की शॉप के थोड़ा इसा आ गया है कि चौकी पर कुछ इनफर्म के बाकाइदा निशान मिले हैं पन्जों के बदो उसे चेज किया पन्जे मारे तो अभी हम उसी तरफ जा रहे हैं तो अभी जो वो टाइग्रेस पकड़ी गई है उसकी डियने रिपोर्ट भी है आने वाली है तो जो पहले हम लोग आशंका व्यक्त कर रहे थे कि जरूरी नहीं वहीं इनवाल्व हो तो डियने रिपोर्ट में तो शायद मिले गा क्योंकि जब फैमली मा बेटे सब मिलकरी खाते रहे होंगे ऐसा मेरा अंदाजा है लेकिन यह भी चांसे हो सकते हैं कि ने बताया था इनके कजिन का था कि मा बेटो ने देखा था तो वो बोले थे कि मेल टाइगर है बहुत तग्रा टाइगर है और लंगणा नीरा है यह बोला था तो चांसे हैं तो कुल मिला के अभी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एहमद बता रहे थे कि फिर से हाई अलर्ट मारेंगे तो च्रकेर हमदो परते लिए वह बहुत है तो इसके अंगले माते थे लिए मुझे काई है ट्रके III लिए पिछले पिछले को अच्छा नहीं माना जाता है अगर आप पिछले हिपस werdंॐ minder ना टो यजा को रिप दो ही तिस goal प्रेट में नहीं हुआ नहीं कर पाए इसलिए बेस्ट मनाया था कंदा तो अब विरू बता रहे कि सिर्गी निकला था तो इसलिए वो ट्रेंकुलाइज नहीं कर पाए और आपने देखा होगा विरू ने भी एक मैगी वो बनाया है यूटूब चैनल क्या ना में चानल को चोटा वीम पॉइंट चो वह है पीली भीज में पपू भाई की सोन पापड़ी बहुत पसंद अभी वह वीडियो मेरा अप्लोड हो चुका होगा मैं अप्लोड पर लगा के आया था क्योंकि आज शाम को मैं जंगली रिजॉट जा रहा हूं अप्लोड स्पिट का प्रॉब्लम चल रहा है और यह बह आप दो तिन दिन बात देखोगे तो में उनके वीडियो बना रहा था और मैं पैक करा रहा था तब ही मेरे दिवाग में आया था कि यह आइडिया में वीरू को देता हूं कि उसकी दुकान है बनी-मनाई तो जो सोन पापड़ी है उसमें बेसन घोलो चास्टनी चालो बढ हम चलते हैं वह पनोद नाले पे जहां पर टाइगर दोड़ा था और उसके बाद फिर मैं निकल जाओंगा आज ही मुझे पहुंचना है जंगली रिजॉर्ट यह दोस्तों नफीस को यहां से लेगा था ना जोस्तों यह पनोद नाला है अभी इसमें ब्रिज का काम भी रो तो अभी मैं दिखाता हूँ पॉइंट जहां पर गाड़ी पर कल अटेक किया है तो यह यहां पर जो काम रोका गया है कुछ वह हाइड का चक्कर हो रहा है कि क्योंकि यह एलिफेंट कोरिडोर कभी होना जी कि केवल वो जो बना रहे हैं ब्रिज नाले के साब से नी साथ मे तो यह भी है कि एलिफेंट क्रॉसिंग हो जाए जैसे कि रिशिगेश में बनाया गया है चिदर वाला साइड राय वाला साइड वहां तो कोई नदी भी नहीं है लेकिन उसके बावजूद एलिफेंट कोरिडोर बनाय गया है नीचे निकलने के लिए देहरा जून कहा है य कि एकदम छुपके ना बैठे गाड़ी वालों के पास में बाइकर्स के पास में तो गाड़ी पे दोड़ा और उन्हें गाड़ी भगाई और पंजे उसने दर्वाजे पे मारे ऐसा यह किस्सा पहले हुआ था जिसमें की गाड़ी के बोनट पर आके चड़ गया था उन्हो इसके कान चरने के मोड में नहीं है लेकिन अगर इसमें खत्रा देखा होता तो कॉल कर रही होती है बस अब देखिए बाइकर भी जा रहे है और साड़े चार पांच बजे ही वो दोड़ा है पांच बजे तो अभी फॉरेस्ट फॉलों की पूरी कोशिश है पेट्रोलिंग इस बात के पूरे चांसे है कि उस टाइगर इसको फस्ते हुए इस टाइगर ने देख लिया हो साथ में हो वह दर दरवाजा गिरा हो और यह बाहर रह गया हो इसके भी चांसे हैं लेकिन अगर यह लोकेशन चेंज कर देंगे पिंज्रे की तो नहीं पैचान पाएगा क्यो इन्होंने उसमें 300-300 किलो भैसे का मीट डाला था तो वही टेकनिक आप आजमाएंगे और फसेगा जरूर क्योंकि मास्कों देखके टाइगर अट्रैक ना हो ऐसा हो नहीं सकता कि मीट डालने से पहले इन्होंने असमें चोटा होता ना बेगी अला वह जिंदा जिंदा तू रात को बहुत रहता है साइद वह आजए अजए गर दाला तो अपिस अधिन उन्होंने नहीं बनाये थे मचान के पास पुतले भी डाले थे बड़ी मुस्किल से पकड़ा गि पुकार जाता है तो इसको प्रेय को फकेन ने के लिए उसको लग रखाजाता है क्योंकि उसको डिलेकि वह नहीं मार पाई ते तो वह ताइगर उसको दूसरे से रीलीज कर दिया जाता है तो दो सुझको यह जो एक फैक्ट है कि हमारे मन में थौट आते है कि वो जैसे वक्रा या भैसा तो टाइगर उसको मार देता था बिल्कुल अब यह जो मौडरन टाइम का है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो करें उसमें मार नहीं सकता वो उसको देखेगा कि मार सकता हूं जब अंदर पहुंचेगा तो एक ग्रिल है उसके उस पार है वो और इधर वाला की कहानिया आपने सुनी होंगी तो एक बार क्या हुआ बीरबल नाराज हो गए एक बड़ सा अकबर ने डाड़ दिया गलती थी नहीं बीरबल की यहाँ पर दंगणी गेड के पास तो टाइगर की बहुत मुवमेंट शुरू से रही है जब मैं कुमेरियां में आके रुकत पर उनको कह दिया देश निकाला दे दिया बीरबल को कि तुम निकल जाओ मेरी आखों के सामने से शेंशाह का आदेश है मानना पड़ेगा ने तो सरकलम हो जाएगा चले गए अब वो देश निकाला था कहीं रुक गए अब इनको अपनी गलती पर पश्तावा हुआ हुआ कि यार बीरबल को ढूणो बीरबल मिले ही नहीं तो उन्होंने क्या किया जाए क्या तो एक जो दूसरा समझदार दरवारी था इनके दरवार में उसने बोला कि आप बीरबल को ढूणना है तो कुछ अतरंगी सी डिमांड रख दो तो जिस गाउं में बीरबल छुपे तो उन्होंने डिमांड रखी कि हर गाउं के मुखिया को एक एक बकरा मिलेगा एक महीने के लिए और उसको बजन तौल के दिया जाएगा अगर वह मान लीजिए पचास किलों का है तो जब वापिस लाओंगे तो भी पचास किलों होना चाहिए ना वह उन्चास ना वह एक एक ना वह उन्चास हो गया तो भी सिरकलम अगर एक्यावन हो गया तो भी सिरकलम बात्शा ने दिया है तो बोले ऐसे कैसे हो सकता है कि बराबर वजन रहे खूप खिलाएंगे तो बढ़ जाएगा घट जाएगा तो बीरवाल बोले तुम चंता मत करो, बोले तुम भरपेट खाना खिलाओ, अपने इसको बजन पड़ जाएगा, और उसके बाद रात को इसको शेर के बाड़े के बगल में बांतो, तो इस टेंशन की वैसे ये वेट गिन नहीं करेगी, तो वही उन्होंने मुक्या ने किया कि रोज भरपेट खिलाते थे, रात को शेर के बाड़े के बगल में रात भर मंदी रहती थी, वह ये वैसी टेंशन में रहती थी, मर गई, मर गई, मर गई, मर गई, जब सारे गाउं के उन्होंने चेक किया, अकपर ने, सब के में फरक आया, उन्होंने सरकलम नहीं किया, एक गाउं की बकरी ऐसी थी, जिसका वजन ना बढ़ा ना घटा, खट से मुक्याद बोले, बताओ, बीरबल का नहीं तो तुम्हारा सरकलम करने, उसने बता दिया, मेरे यहाँ है, बीरबल को बला लिया, तो इस तरह से अकपर ने बीरबल का पता लगा था, कि शेर के करने में चली, क्योंकि मेरे मन में थौट आता था कि कई लोग बोलते थे, गवर्मेंट की तरफ से अलाउड नहीं है, जिन्दा जानवार बांदा, लेकिन ये मुझे पता था कि बांदे जाते हैं, लेकिन ये नहीं पता था कि बीच में ग्रिल होता है, फिर से हम उसी पनो अब उम्मीद करता हूँ, अगली बार आउँगा तो विरु भाई, सो इन पॉपड़ी किलाएंगे, बिल्कुल जब दो किलाएंगे, अभी हम पनोद नाले में आ चुके हैं, और यहीं पर जो कल अटेक हुआ था, और यहां पर जो ब्रिच का कंस्ट्रक्शन पर चल रहा ह अब देख सकते हैं, अब यह रोग दिया गया, हाइट की चलते हैं, इसका हाइट का इशु है, क्योंकि यह एलिफेंट कोरिडोर भी है, यह ना, यह कोरिडोर है, तो अब अगशर रहता है, तो कई बार आइलिफेंट के टाइम में जादा मुवमेंट रहता है, जो अब देख सकते हैं, तो उसके सावदानी के लिए जो लोग है, वो अपना टाइम से काम करके सब अपने घर के बलेगा है, लेकिन एक बात है, मैं कई दिन से बोल रहता है कि पास साल में आएगा, अभी नहीं लग रहता है, अचानक से हाथी ने एक आद्मी मार दिया वार पत्ना बाटरफ़ल, हाँ, टूरिस परंट पर, टूरिस परंट पर, खेतों पर नहीं, तो मैं यह बोला था कि जानवर बढ़ रहे हैं तो भाहर निकलेंगे तो होगा ही, लेकिन एक साल में इतना आ जाएगा, यह नहीं सोचाता है, इतनी गटना है तुम भी सुनते थे प पहले तो उसी रास्ते से जाना पसंद गरते हैं, तो उस रास्ते में जो भी आता है, तो उस लास्ते को अबढ़ निकरते हैं, वसी रास्ते को यूशे पर जाते है, लेकिन कि मस्त प्रिइड में जानगे करे सीन रहा था है, तो पिर वो उसको महिने ह Edwards क्लेंना चान पर तो बस फिर लई जाएगा लाइट नाम से प्रिया प्राथा यह था लंबा नाम नाम प्राथा माल पांप्रे लालित जोरा लालित तो लालित जोरा यह बड़ गाओं के हैं यह तो मैं को रोज कमंड करते हैं जी है दोस्तों मैंने पहले जी का जिकर कर दिया था कि उन्होंने बहुत मदद करी उनको धन्यवाद दिया था धन्यवाद जितनी बार भी दिया जाए कम है है तो और भी में माम बता दे रहाँ किसी का में अमौंट बैंशन नहीं करता वब्दद आ hugs कडिवाद करते हैं 가운데 वह भी बहुत बड़ी बात है तो अनंता मांजरे जी है और बबीता बिष्ट जी है यह अमेर्का से हैं प्रिया ब्रता महापात्रे जी है यह लालिट जेरा जी है इनका तो कमेंट मुझे याद रहता है और दानी मिस्टर जानिस जी है मिस्टर जीनका सोहेद से और मिस्टर विक्स गुपता की विवेक है यह मिलने आए यह यह कैलास बुदानी इनका अपना यह कै यह तो अब ही जब यहां आया हूं तो थोटी देर पहले ही कोई सब्सक्राइबर आये तो वीडियो के पास नमबर नाम लिखा के गए थे कि मेरा नाम वीडियों बुलवा देना तो वह थे विवेक विक्स गुपता जी और एक थे कैलास बुदानी जी तो जिन लोगों ने हेल्प करी जिन लोगों ने दुआये करी जिन लोगों ने वीरू का हालचाल पूछा अभी बात खतम नहीं हो अभी तो पूछते रहने क्योंकि वीरू का भला करना हमारा इरादा नहीं था यह विरू सभी बोल दिया था गाउं का भला होना चाहिए तो कुछ देखिए अच्छा एक चीज में नाम बोलना भूल गया माला भारगों जी का उन्होंने बहुत कोशिश करी क्योंकि वह जनलिस भी है तो उन्होंने नेसले के हैं उनसे बात करी थी मुझसे इंस्टाग्राम पर बात करती रहती है और मुझे लगातार अपडेट देती रही थी तो एक टीम भी आई थी यहां पर विरू के पास प्राब्लम कुछ लीगल्टी में आ गई है तो उसके चलते नहीं तो एक नेसले की तरफ से अडॉप्ट लेकिन कोशिश तो माला भारगोजी ने पूरी करी उनकी उन्होंने मदद की थी गाहों की भी जो आज सुबहें किसी वीडियो में वह भी फस्ट पार्ट में आ रहा है तो जिन लोगों ने की मतलब देखिए बड़ा अच्छा लगता और देखिए एक चीज है कि मैंने पूछिश ओफिसे थे उनका एक फॉर्मुला था इमांदार रहो भी इमांदार दिखो भी दूतर देखते साथ जाने कि हाथ तो मैंने वीरू का नंबर डाला है ना तो मैंने वीरू का अकाउंट नंबर डाला अपना और कोई फंड वाला तो नहीं जो भी कॉल करेगा वी पूस्ते वह भी बहुत है आपका दिल करता है अंतर आत्मा बोलती है कि इनकी मुझे यह करना चाहिए वह मदद सिर्फ पैसे से नहीं होती बहुत सारी तरीके से होती है बस आपकी इशा है आप वह कर रहे हो कभी किसी ने अगर एक चॉकलेट भी अगर आपने चॉकलेट बोलके और मैं बार-बार आता रहूंगा जब-जब मैं कॉर्वेट आऊंगा उस दिन भी निकला था लेके लेट हो गया तो फिर मैं डिस्टर्ब नहीं किया अभी जंगली रिरॉट निकल रहा हूं डारेक्ट यहां से तो चलिए अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं अगर लोकल होगी तो मैं ज्यादा दिखाऊंगा फिल्म होगी तो दो सेकंड रिजयन कॉपी राइट आजाएगा म्यूजिक पर कॉपी राइट आजाता है तो अगर आप ऐसी दून जानते हो जिस पर कि किसी चैनल का नहीं बना हुग है आप अ दोस्तों यह जो मंदिर आपको दिख रहा है यह मैन इटर अफ सुंदर खाल जो थी लेडी किलर उसका जो आखरी शिकार थे मुझे नाम शायद में कन्फ्यूज़ हूँ एक पूरन सिंग जी थी लेकिन वो तो शाद स्कूटर पर आये थे लेकिन यह कहानी दूसरी है इसमें क्या था कि जो वो लाल रंग का घर दिख रहा है यहाँ पर आये हुए थे और कुछ शादी रिष्टे की बात्ची चल रही थी कहीं पर और घर पर नेटवर्क नहीं आ रहे थे इस जगे पर आके नेटवर्क आते थे यहां वो फोन कॉल करने आये थे और टाइगर ने उनको यहीं मार दिया इस पेड के नीचे ही वो बैठा हुआ था और यहां मार दिया था उनकी याद में यह मंदिर बनाया गया है और उसी दिन फिर कारवाई करके दो चार घंटे के बाद टाइगर को मार दिया गया था